अब हम पोड क्रिएट करके देखते हैं, क्योंकि हमारा Kubernetes के अंदर जो स्मॉलेस्ट यूनिट होता है वो कौन सा होता है हमारा, उसको pods बोलते हैं। जो Docker के अंदर स्मॉलेस्ट यूज़ जो होता है हमारे पास एलिमेंट होता है वो कंटेनर होता है। तो जो रिकमेंडेड मेथड होता है पोड क्रिएशन का वो होता है कि आपने एक YAML file क्रिएट करनी है तो उसके थ्रू करना है, तो हम उसको भी देखेंगे। पर कई बारी आप जब इसको कमांड लाइन से क्रिएट करते हो तो वो क्या है, आपको ज़्यादा समझ लगती है। तो हम पहले देखते हैं कि पोड को कैसे क्रिएट करना है। पहले हम एक वेब सर्वर का पोड तैयार करते हैं। तो उसके लिए कौन सी कमांड चलाते हैं, हम कह देते हैं kubectl run web server, ये हमने नाम रख दिया पोड का। एंड माइनस माइनस इमेज, किस इमेज से हमने करना है, हमने कह दिया इंजन एक्स अल्पाइन इमेज से करना है। तो रीस्टार्ट नेवर, इसका देखते हैं मीनिंग क्या है। तो ये इसका पूरी कमांड का मीनिंग है कि एक वेब सर्वर वाला नाम का पोड तैयार कर दे इंजन एक्स अल्पाइन इमेज से। और हमें पता है कि जो भी इमेज अल्पाइन बेस्ड होगी वो साइज स्मॉल स्मॉल होगा, तो इसलिए हमने अल्पाइन बेस्ड इंजन एक्स वाली इमेज यूज़ की है। और हमने डिफाइन पॉलिसी क्या कर दिया, नेवर। उसका मीनिंग क्या है कि अगर पोड टर्मिनेट हो जाए तो स्टार्ट नहीं करना है। अगर हमने ये वाली ऑप्शन स्पेसिफाई नहीं करेंगे तो वो क्या है, पोड ऑब्जेक्ट नहीं क्रिएट करेगा, deployment ऑब्जेक्ट क्रिएट कर देगा, प्लस रेप्लिका सेट कर देगा, ये दो और करेगा। बट अभी हम सिर्फ पोड को, क्योंकि हमारे पोड क्रिएट करने के एक तो हम सिंपली स्टैंड लोन मीन पोड ऐसे तैयार कर सकते हैं, फिर हम रेप्लिका सेट को भी यूज़ करके कर सकते हैं, deployment को। पर अभी हम यहाँ पे देखेंगे सिंपल मेथड। फिर हमने एक दूसरा भी एक इंटरेक्टिव मोड में भी पोड को कर सकते हैं कि हम kubectl run एक हम कर्ल नाम का पोड क्रिएट करना चाहते हैं, minus minus remove option specify कर दी है। अगर ये कर दोगे तो जब जैसे आप पोड से बाहर निकलोगे तो उसको क्या कर देगा, रिमूव कर देगा। यहाँ पे भी रीस्टार्ट ने नेवर हमने लिख दिया। इमेज हमने ये वाली यूज़ कर रहे हैं कि ये वाली इमेज है, हमने एक कस्टम इमेज बना रखी है उसको यूज़ कर रहे हैं। जहाँ इसकी जगह आप क्या स्पेसिफाई कर सकते थे, कर्ल इमेजेस स्लैश कर्ल भी यूज़ कर सकते थे। इंटरेक्टिव मोड में टर्मिनल अटैच कर दे माइनस माइनस ऐसे, तो ये क्या करेगा, एक कर्ल नाम का पोड क्रिएट कर देगा इंटरेक्टिव मोड में। जैसे हम एग्जिट करेंगे तो वो क्या कर लेगा, ऑटोमेटिकली टर्मिनेट हो जाएगा रिमूव कमांड से। तो इसको देखते हैं। तो उसके लिए हमने एक और फाइल बना रखी है, तो यहाँ से हम कॉपी पेस्ट कर देंगे कमांड्स को। और फिर हमने कुछ YAML files भी बना रखी हैं जिसको हम यहाँ से क्लोन कर लेंगे, जिट क्लोन ये वाले से। पर पहले हम ये इनको रन करके देखें। तो ये कॉपी, तो हम यहाँ पे अपने cluster पे आ जाते हैं। तो ध्यान रखना पहले हमारे पास कोई भी पोर्ट नहीं है, तो इसको हम क्लियर कर देते हैं।
तो यहाँ पे हम ये क्या बता रहा है, पोड क्रिएटेड। तो कैसे पता लगेगा? गेट पोड से हमें पोड के बारे में पता लग जाएगा कि ये वेब सर्वर वाला पोड रन कर रहा है। अगर आपने इसकी और डिटेल चाहिए, माइनस ओ वाइड करके हम तो यहाँ पे ये हमें शो कर रहा है कि ये इसको एक ये वाला एड्रेस मिला हुआ है इस पोड को। तो आप और डिटेल जाना चाहते हो तो हम kubectl describe pod, pod का जो नाम है वेब सर्वर, उसको स्पेसिफाई कर देते हैं। तो उसकी बहुत सारी डिटेल कि ये रेडी है, क्या उसका डिफ़ॉल्ट साइज़ है, इसको थोड़ा सा हम ऐसे कर देते हैं। तो ये दिखा रहा है कि ये ट्रू है, साइज़ है, तो उसने क्या क्या प्रोसेस किए, सक्सेसफुली असाइंड हो गया, ये फुल इमेज किया उसने, फुल इमेज सक्सेसफुली, तो हमारा क्रिएट हो गया। तो इसको हम यहाँ पे फिर जाते हैं, थोड़ा सा इसका भी फ़ॉन्ट साइज़ बड़ा कर देते हैं। अब हमने जो पोड बनाया उसको अगर हमने असेस करके देखना है तो वो कैसे करेंगे, तो हम पहले kubectl get nodes पे आ जाएं। जैसे हम गेट नोड्स करेंगे तो वो हमें तीन नोड्स दिखा रहा है, पर हमें मास्टर नोड का क्या चाहिए, आईपी एड्रेस चाहिए। तो हम यहाँ पे ऑप्शन दे देते हैं ओ वाइड। तो यहाँ पे ये जो हमारा ये नोड का ये वाला एड्रेस है जो मास्टर वाला है, तो हम कौन सी कमांड चलाएंगे, S S S minus I से हम स्पेसिफाई कर देंगे कि हमारी पब्लिक की कौन सी है, क्योंकि ये यूबंटू वाली मशीन है तो वहाँ पे डिफ़ॉल्ट यूबंटू यूज़र होता है three point ninety point fifty one dot eighty three ये वाला। मीन अब हम उस क्लस्टर के अंदर जाना चाहते हैं, उसके मास्टर नोड के अंदर जाना चाहते हैं, तो इस ढंग से आप जा सकते हो। तो वो पहली बारी जब आप आपसे कहेगा कि यस, हम कहेंगे यस। तो हम ध्यान रखना, अब जो तीन नोड हैं उसमें से एक नोड के ऊपर अंदर बैठे हैं, तो इसको मैं स्क्रीन को क्लियर कर देता हूँ। तो यहाँ पे भी अगर हम kubectl गेट नोड्स कमांड चलाएँगे। मीन ज़रूरी नहीं है आपने यहाँ पे, अब हम उस मशीन पे जो एक्चुअल में हमारे इंस्टांसेस रन कर रहे हैं वहाँ पे बैठे हुए हैं। तो यहाँ पे भी चल रही है, यहाँ पे वो गेट पोड वाली, गेट पोड वाली कमांड। अगर अगर हम यहाँ पे देखते हैं कि कर्ल हमारे पास है, पोड का एड्रेस पहले चेक कर लेते हैं कि क्या है। क्लियर करता हूँ। पोड का एड्रेस चेक करने के लिए हमारे पास क्या कमांड है, ओ वाइड। तो जैसे हम यहाँ पे कौन सा एड्रेस आ गया, ten point ninety six point one point three है। तो अगर हमने इसको असेस करना है, देखते हैं भी चलता है कि नहीं। तो आप नोड से पोड को क्या कर सकते हो, असेस कर सकते हो। तो उसके लिए हमारे पास hundred point ninety six point one point three, तो इसने डिफ़ॉल्ट पेज दिखा दिया। अब हम एक पोड और तैयार करके देखते हैं वो किस ढंग से हमने पोड तैयार करते हैं। जो दूसरे वाला पोड हमने, तो हम उसके लिए जो इमेज यूज़ कर रहे हैं, तो ये ध्यान रखना ये यूबंटू का प्रॉम्प्ट है और ये जो हम जो यूबंटू लॉगिन किए हुए हैं ये ये वाला है। और सेकंड पे अगर क्लिक करेंगे तो वो भी देखते हैं कि हमारा कहाँ पे है। तो हमारे पास अलग अलग टर्मिनल है। तो ये ये यूबंटू वाला टर्मिनल है, तो इसको हम थोड़ा सा ताकि दोनों ही हमारे यूज़ होते रहे। तो अब हम यहाँ पे ये वाली सेकंड वाला बोर्ड चला के देखते हैं। तो हम इमेज ये वाली यूज़ कर लेते हैं जो हमारी डिफ़ॉल्ट है, जो मैंने अपनी क्रिएट की हुई है। आप उसकी जगह ये भी कर्ल इमेजेस भी आप यूज़ कर सकते हो। तो हमने इसको पहले डिस्कस कर लिया, तो कॉपी यहाँ पे हम इसको, तो यहाँ पे आके हम इसको रन कर देते हैं। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि सब कुछ ठीक है, कमांड ओके है। तो ये हमारे पास वो वहाँ ले जाएगा और इस कंटेनर के अंदर इंटैक्टली। तो आपने ये, अब आप कंटेनर के अंदर हो तो if config command से हम क्या कर सकते हैं, एड्रेस चेक कर सकते हैं। तो ये कंटेनर का हमारा एड्रेस है। अगर इसको हम क्लियर करते हैं तो ये कंटेनर जो हमारा जो पोड है उसके अंदर बैठे हैं। तो यहाँ से अगर आप kubectl गेट पोड्स करोगे तो वो कितने पोड्स दिखा रहा है, दो, एक हमारा वेब सर्वर वाला एक कर्ल वाला है। और हमने अगर आप डिटेल देनी है कि एड्रेस क्या है वो वाइड, तो ये हमारा जो कर्ल वाला इसका ये है और ये जो हमारा वेब सर्वर वाला। अब हम देखना चाहते हैं पोर्ट टू पोर्ट कम्युनिकेशन होती है कि नहीं, तो उसका एड्रेस क्या हो गया हमारे पास, जो हमारा कर्ल वाला तो ये है, जो हमारा वेब सर्वर वाला ये है। तो हम इसको क्या कर देंगे टाइप, तो हमारे पास curl H T T P hundred point ninety six point one point three, तो ये हमारा शो कर रहा है। तो ये वाला जो एड्रेस था, मीन बाय डिफ़ॉल्ट जब हम पोड क्रिएट करते हैं तो आप जो Cluster के जो नोड है वहाँ से एसेस कर सकते हो पोड को, या दूसरे पोड से कर सकते हो। अब जैसे ही हम इस पोड से बाहर निकलेंगे तो हम देखते हैं कि व्हाट विल हैपन. जैसे ही एग्जिट करते हैं तो क्योंकि हमने माइनस माइनस रिमूव ऑप्शन थी तो वो पोर्ट डिलीट हो गया। कैसे वेरीफाई होगा, जैसे हम ये गेट पोर्ट्स करेंगे तो इससे हमें पता लग जाएगा। अब हमने ये वाला पोर्ट भी डिलीट करना है तो हमारे पास कमांड कौन सी है, kubectl delete pod, जो हमारा पोर्ट है वो कौन सा है, वेब सर्वर वाला। तो ये हमारा पोर्ट क्या हो गया। ये हमने देखा है कि हमने पोर्ट कैसे क्रिएट करने हैं और हमने डिलीट भी कैसे करनी है Kops cluster को, जो हमने Cluster क्रिएट किया है उसको यूज़ करके। तो हम आगे और देखेंगे कि क्या करना है। हम अब deployment ऑब्जेक्ट और एक जो सर्विस है उसको देखेंगे कि वो क्या होते हैं।